खबर वो जो सही रास्ता दिखाती है वो नहीं जो अंदेखी अंसुनी है खबर वो जो निकल कर सामने आती है हर छोटी बड़ी खबर पर नज़र जिसका ताल्यू आप से वो नहीं जो केवल बड़े बोल बोलती है ख़बर वो जो प्रिष्टाचार को उजागर करती है ख़बर वो नहीं जो केवा संसनी फिर्मत में सच्चे और सही रास्ते से घुजर कर जो लाए सही पहचाँ यही है ख़बर आश्चार की पहचाँ अभी आपने देखा सांसद आदर्स गाउं हरदुआ की ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट इस रिपोर्ट को कभर करने के लिए संपादक जावेद अंसारी ने एक एक गाउं में लोगों से चर्चाएं की और जमीनी हकीकत को आप तक दिखाया साथ हमारे साथ मौजूद थे सुरेंतिवारी ने भी इस पूरे गाउं को बारीकी से देखा और उसकी रिपोर्ट तयार की तो आईए इन दोनों सक्से जानते हैं कि इन्होंने सांसद आदर्स गाउं में क्या देखा क्या कम्या मिली और क्या सांसद की यहां पर अच्छाया थी जिसको यह बया कर सके तो आपने क्या देखा यहां पर जावेज जी जिस तरह से आपने ग्राउंड जीरो में रिपोर्टिंग की सांसद आदर्स गाउं की सडक पानी बिजली जैसी मूल भूश सुधाओं को पर जीरोम के देश के पर्दानमंत्री मुधी एक बड़ी परकल पना थी ंंका ये सोचना था कि हर लोगसवाज चेतर में दो या तीन आदर्स मॉझा के विकास करेंंगे यह इस Salve myth योजनाएं क्या है हुम किस तरीके से पूरे देश का विकास करेंगे विकास माडल का एक रिवा शहर से महच 35 किलूमीटर दूर संभागी मुख्याले से 35 किलूमीटर दूर हर दूआ गराउम में आये थे हमने सोचा था यहां पर पिछले 5 सालों में सांसद का कारिकाल लगबग समाप्त हो गया पास सालों में हम को लगा था कि आ 10क्राम वांगए कैसा हो गया हो जिससे नरेंद्र मोदी जी को तो आजस ग्राम के बदॉलत उनको इतने वोट मिलेंगे कि जनारदें जी यहां से चुनाओ आसानी से जीट सकते हैं लिश्ची तवर पर जावेट जी का जैसा कहना है कि यह मुख्याले से 35 किलोमेटर दूर है और यहां पहुंचने के लिए महत पूर्ण चीज है सडक होना चाहिए तो सडक का क्या हाल था आए जानते हैं सुरेंजी से सुरेंजी आपने सडक को देखा कितनी बेहतर सब्सक्राइब देखिए जो सब्सक्राइब पूरी उखड़ गई है इसके लावा यह कहें अगर जिस तरह से वहां भार्दी की एक सरकार यहां मत्प्रदेश सबस्क्राइब होनी चाहिए अगर कोई बीमार है तो उसके लिए डाक्टर को यहां से 10 किलो मेटर दूरी से मरिया ले जा रहे हैं रात को भाग रहें पानी की समस्या हैं यहां पर सडके नहीं बिजली हैं खंबे लगे हुए पर विजली नहीं है टास्फार्मा एक जब हम 11 अक्टूबर 2014 को सांसद आदर्स गाउं की इस्थापना की गोशनाएं की उसके बाद से प्रधान मंतरी नरेन मोधी का फरमान था कि सभी सांसद एक एक गाउं चुनकर मौडल के रूपने विक्सित करें लेकिन अगर हम बात करें हर दूआ ग्राम पंचायत की तो यहां प रुजगार और सिख्षा का इस्तर कितना अ आचा है तेकिये विज़ जी सबसे बेसिक किसी गाउं की सबसे बेसिक और सबसे अनिवार ही चाहि एक स्कूल अब जब सिख्षा का इस तरही नहीं तो उद्योग धन्दे औरitness तमाम तरीके की बाते तο बेमानी हो जाता है उस स जगा पर कैसे विकास हो सकता है मैं अपने पीछे जहां पर मैं खड़ा हूं उसके पीछे टंकी भी है मैं आपको बताओं ये टंकी 12 जनवरी 18 को बनी इसका सीधा सा मतलब है इसकूल के बगल में डेड़ साल पहले टंकी बनाई गई उस टंकी में एक बूंद पानी नहीं आय अब आप खुद सोचिए हमारे दर्शक भी इस बात को सोचे जिस इसकूल में बच्चे इसकूल में पढ़ने नहीं जा सकते उस इसकूल में मूल भूत सुविधाएं उस गाओं में कैसे कैसे लाई जा सकती है ये अपने आप में एक खुद बहुत बड़ा सवाल है निशित तोर पर यहां पर कई सारी कम्या देखने को मिल रही है जानसत आदर्श गाओं की घोस्णा होने के बाद जनार्दन मिस्र ने हर्दुआ गाओं को गोध लिया और यहां पर करोड़ों रुपए खर्च किये साढ़े चार साल का वक्त भी गुजर गया तो यहां पर आदर्श गाओं के नाम पर घरिवों के अश्या ने उज्यार तिए गए जो धर woji के लिंजा की सारी देख्ता के ल्गों विल्डिंगंगे चांडाय होगई उनका लोकार पर नहीं हुआ और नहीं हूं और और गंभराब भ्लतकि से अपने चहेतओं को जो है ठेका देने काम रोग देना और नए विल्डिंग जो है नए भावनों की मंजूरी देना तो यहीं देखने को यहां पर मिला है तो यहां पर सांसर जनार्दन मिस्र ने जो काम किये हैं उन्हें उनकी गुणवक्ता के आधार पर 0% ही मिलना चाहिए क्योंकि जो काम यहां पर हुए वो सिर्फ काग्जों में हुए पासी हर्दुआ से यहां पर एक बड़ी गौसाला भी है जो प्रदेश में दूसरे नंबर का इस्थान रखती है बावजूद इसके यहां पर आवारा पसू भूम रहे हैं और उन्हें वहां तक नहीं अपना पूरी तरह से फ्लाप साबित होती है और सिर्फ योजना को काग्ज तक ही सिमेट कर रखा गया है करोडों रुपए खर्च जरूर हुए लेकिन योजना का लाप आम जन को नहीं मिल पा है ऐसे में सवाल यह उठता है क्या आदर्स गाओं के विकास मॉडल के नाम प नुरंजन के लिए आप बने रही है रीवा दर्शन के साथ नमस्कार